गिर जाओंगा आप देख सकते हैं काफी नीचे है काफी नीचे बना हुआ है जा देखिए काफी नीचे है और काफी उपर में खड़ा हुआ हुआ तो हलो गाइज वल्कम बैक तो मैं न्यू ब्लॉक्स मेरा में मुकेश सिंग और स्वागत करता हूं एक बार फिर से हमारे नए ब्लॉग में तो गाइज मैं आ गया हूं बिशाका पर्टम से करीब 90 किलोमेटर दूर जो की उर्रा बैली के नाम से एक जगह है जो की काफी फेम तो डिक्शा अब को अख़्र अच्छा मेरे को दिख रहा है इधर भी तो आप देख सकते हैं उधर से विशाका में मेरे के आने का च्रेन के memorize दॉग長 सबैस하면서 को अपने बाइक से लौट सकता हूं कि आज मैं सिंगल जा रहा हूं गाइस कोई मेरे साथ आज कोई दोस्त नहीं है तो मैं अपना ब्लॉग अकेले ही सूट किया करता हूं तो चलिए वहां चलते हैं मैं आज जहां भी जा रहा हूं तो काईस मैं सिंगल और अकेले और पहले बा काफी दूर का यातरा करने के बाद मैं पहुंच गया हूँ वरा कुप आप देख सकते हैं फिछे लिगाऊ वरा हमने अपनी गाड़ी यहां पार कर दी काइज चलिए देखते हैं मेरे लिए भी नया चीज़ है देखाएं आपको वी नया चीज़ हमारे पीछे आप देख मेरा काफी पॉट रहा है क्योंकि महरा के लिए फिस्ट एरिया है और आप लोग के दिखाने के लिए घ्री लोग से पुछने के बाद पुछ इस टैब कर दोगी को मिल्या इसे बता है इस मिलेगा इंदर दो चलिए गाइज देखते हैं अट देखते हैं मेरा नया चीज और लोगो भी दिखाते हैं वहां तो कुछ इस टाइब का रूट जाती ओरा कर्ब के लिए तो करीब पांसो मिटर मेरे को बताया यहां से जाने के बाद मिलेगा जहां मैंने गारी पार की ती वहां से करीब पांसो मिटर दूर आप देख सकते हैं और कभ हम में पहुंचने वाला क्योंकि मैं फस्ट ऐसा जगा चूज किया हूं जहां काफी भीड मेरे को आज विशाकापटन में देखने को मिला काफी लगी हुई चलते हैं यहां पर दिखाते हैं आपको नया भी तो आज देख सकते हैं काफी दुकान आपको दोनों तरफ देखने को मिलेगा तो कुछ इस तरफ भी वह है यहां पर अलग तरह का लोग यहां बात करते हैं तो हिंदी तो समझते नहीं कुछ टो लेकिन हिंदी समझ रहे हैं तो मैरे को बता रहे हैं कि यह रास्ता सिरे जाता है यहां पुलिश पी पर धना तैय अदो की अपना जो भी है भीड ना लगने देख काफी भीन है यहां पर दोनों साइड आप देख सकते इस साइड भी दुकान है और इस साइड भी दुकान आपको देखने को मिलेगा काफी नया लुक आज देखने को मिलेगा मेरे को तो गाइस यहां भी बालाजी टेमपल के जैसा इस्टाइब का पहाड पर बना हुआ वोरा कप्स लिखा हुआ है तो कुछ इस टाइब का इंट्रेंस यहां पर बना हुआ और इसके चारो तरफ का राउंड आप देख सकते हैं कुछ इस टाइब का है जहां मैं गाड़ी पार्की थी वहां से करीब 500 मिटर दूरी पर बना हुआ गाइस तो यहां पर इसका टिकट सब्सक्राइब करते हैं तो आपको चार्ट देना पड़ेगा मतलब विशाखा पटनम का कोई ऐसा जगह नहीं है जहां पर आप विदाउट पैसा दिए आप शुटिंग कर सकते हो या अंदर जा सकते हो तो चलिए इसके नदे चलते हैं आपको दिखाते हैं यहां का अलग सब्सक्राइब करने के बाद अंदर जाना आएगा तो फाइनली टिकेट हमारी चेक इन हो गई हमने अंदर कर्ण रख दिया तो फाइनली माइज इसके अंदर आप आगे हो कुछ इस टाइप कभी आप देख सकते हैं चारों तरफ यहां भी ग्रिमिस है जो कल मैंने ब्लॉक बनाया था उसमें भी काफी उड़ा पार्क में काफी हर्याली थी और यहां भी काफी हर्याली लेकिन वहां पे देड़ सु मैं सुटिंग कर रहा हो गाइस पंडो तो कुछ इस टाइप का सिनिया बनावा उतरनी के लिए पंडो तो काफी लोग यहां भी घूमते नजर आ रहे हैं गाइस तो फाइनली मैं फिर से बोलना चाहूंगा बिसाका पटनम का कोई ऐसा जगह नहीं जहां पे आप विदाव पैसा दिया आप घूम सकते हैं हर जगह आपको पैसा देना है पहले उसके बाहर ही कुम करके तो कुछ इस ट्रीनिस है और पहाड़ पनावा गाई दोनों तरफ काफिट डीप है इदर काफिट डीप में बनावा गाई इस साइड तो फाइनली गाई इस देख सकते हैं सामने है उरा कर जाने का रास्ता यह है तो चलिए गाईस तीदे चलते हैं नीचे आपको दिखाते हैं उरा कर कैसा दिखता है काफिक खतरनाक है क्योंकि पहाड़ से नीचे पहले उतरना है कि लोग इसदर जा रहे हैं तो कि देख सकते हैं वहां से नीचे की और सिनी बनी हुए तो हम लोग नीचे उतर गए है पहाड से नीचे उतरने के बाद फाइले आप पहुंच गया है उरा कप के पास पीछे देख सेंदे कि इस टाइप का भी बना हुआ है काफी लोग नीचे से और अंडर नीचे जाते हुए गाईस तो चलिए नीचे भी चलेंगे लेकिन इसके बारे में थोड़ा सा जानकार अब लोगों को दिखाने के लिए तो चलिए और कुछ सीनी नीचे बनी हुई जाने के लिए और नीचे चलते हैं और वहां का विव देख सकते हैं काफी और भीडी सीनी बनी हुई आप यहां के पून इच्छा ना चुला ने टो नहीं दों आनेरी शाब्रकर तो काफी लोग लेने के लिए जाई और देख सकते हैं काफी भीड यहां पर काफी नीचे सुनी जाती हुई तो गाइस फाइनली आप नीचे में पहुच गया हूँ आप देखें कि लाइटिंग को सिस्टाइब का बना बना यहां पर यहां का मानना है गाइस कि करदी मुरूफ से तयार इसकारण से काफी लोग यहां गोमने के लिए आए हुए आप देख सकते हैं काफी भीड पीछे और कुछ लाइटिंग से बनी हुई इसकारण से मैंने भी यहां सोचा है कि आप लोग को दिखाया जाए चलिए अब देख सकते हैं काफी नीचे से ऊपर जाती हुए गाइस काफी नीचे बना हुआ है पहाड कट करके आप देख सकते हो ऊपर काफी पहाड यहां पर शली अब नीचे चलते हैं और और इसमें लाइटिंग के ब्रोस्ता कर दी गई ताकर कुछ अच्छी लगए यहां देखने से देख सकते हैं काफी भीण है तीछे की और यह रास्ता आकर क्यों जा रहा है गाइस चलिए देखते हैं काफी दूर में पहला हुए गाइस अधर फोटो का पुरा सूट का भी है इदर बोस्ता आकर की अंदर जाने का रास्ता बना हुआ है अधर बापो इद्स कह सब्सक्राइब ख़ए गाइस घ्रीक भी प्र जबदेश्ट काले छोटें क्यायर कर अंदर जा आइस त्रीवत नमीद रहा हुआ है जा की आइस टूरे नावन जाने लेल यह है यहिए नमद्वश्ट अपां पांदिए लेल्हत कर दूरा है तो पहाल के नीछे और भी अंधेरा इस कारण से सीट भी नहीं हो पायरों इतना अंधेरा है काफि नीचे काफि-डिफ्विम्म लोग आ पहे यहां पर काफि सीडी बना हुआ यहां पर आप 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 हम लोगों चलना है दिखी का यह नीचे हम लोग फाइनली यहां पहुंच गए और उपर की और सिडी बनी हुई तो उधर से चलना है निकलने के लिए हम लोगों तो काफी स्लिपरी है यहां पर देख सतने सिडी बने हुई का ख़िए ख़दनाक जो भाळ कटके रिकस्री बना हुई गईस और काफी नीचे बना हुआ है तो गईस देख सकते हैं उपर से नीचे की और हम लोग आया है यहां पर और पूरा नीचे यहां पर है और इधर से हम लोग बाहर जा सकते हैं कटे-वार नीचे था और पहुंच गई यहां पर दिखेक लें अंतिम होया एज से लोग उपर की और इधर से जाने का रश्ता उपर दो तो बच गया है तो चलिए नीचे चलते हैं और दिखाते हैं वहा का भी आप देख से कुछ स्टेक इस बना हुआ है अब बच्ची के साथ ये साथ की शेम उड़के देख रहा है अब आपकी अंधेरा आए गाई जीवर अगर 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 तो देख सकते गाई इस इसक बनाएए गाईज इस क glareने से काफी यहां पर भीड रहती है देख सोकिते हैं इस कुछ इझता है और अंदर शाने का रास्ता कुछ देख सकते हैं अंदर में कुछ इस्टाइब का बना हुआ है चलिए कुछ और देखते हैं अगर तो अंदर का रास्ता कुछ इस्टाइब का बना हुआ है अंके सिंह हंग अंदर का बना दिया गया तो वाइस पहाड के नीचे काफी अंदरा भी है कही कही लाइटिंग इसकारण से अच्छा सूट नहीं हो परा क्योंकि अंदरा अंदरा दिखने लग रहा है इतर तो देख सकते हैं पूरा अंदर का भूब कुछ इस ताइब का है अंदर में लाइटिंग करके कुछ अच्छा बना दिया गाइस अंदर में एक भाई मिले जिनका एक लड़का है यह भूमने के लिए गाइस हाई करता है आपको आप लोग भी इसको अस्रुबाद दियेगा ताकि भॉष में कुछ कर सके इस अधियरा है काफी खतरनाक जगह मेरे को बोल सकते हैं तो गजब लग रहा है देखने में यह पर पूरा देख सकते हैं चारों तरफ अंदरा है लिए कहीं कहीं लाइटिंग लगा हुआ है गाइस पूरा अंधेरा में रिकॉर्डिंग वरियाज मैं लोग जो चढ़े पहाड जो बाइक में चढ़ाया लगता को उतने ही नीचे यहां पर बनावाए गाइस अंदर पहाड के नीचे हम लोग काफी अंदर घुसे वेगाई यहां पर देख सकते हैं काफी काफी लाइटिंग के साथ पूरा लाइटिंग लगी हुई इतर त गार्ष ओर टो काफी अंदर में रोड जिसा बना वाए देख सकते हैं काफी लोग यहां पर है काफी लोग भूमने के लिए यहां पर आए गाईस और जगह जगह पर खोटो अब चुबाने के विए ब्लस्ता बनी वहान इतर आप देख सकते हैं तो गाईस मेरे को लगता ह तभी दूर में पर्रा कब ब्रास के जब Dennis систем काफी दूर मैं यात्रा करने के बाद भी लगता है खतम नहीं हो रहा है तो काफी लोग आंदर भूम रहे हैं पुरा लाइटिंग साथ हाँ यह पर खतम होगी आप देख सकते हैं चारों तरफ लाइटिंग है पहाड के नीचे अब इस साथ देख सकते हैं guys पानी भी टपक रही है मतलब पहाड से नीचे पानी भी टपक रही है चारों तरफ का व्यूप इस तरफ का अन्तिम है यह अन्तिम छोर पे पहुँच गए पुरा घूमने के बाद अन्तिम छोर पे लोग पहुच गए इसके बाद रास्ता नहीं बना हुआ मतलब की पुरा कब जो था यहां आपके खत्म होता है तो मैं तो सोच रहा था कि पता नहीं कहां जा रहें क्योंकि पहाड के नीचे था और काई देख सकते हैं यहां लाख कॉर्णर यहां बना हुआ कुछ इस टाइब का भी हो फाइली तो गजब का है मतलब पूरा खत्रनाक है अगर थोड़ा से पहाड हिलता है तो जितने भी लोग इंदर सब खत्म हो जाएंगे कुछ इस टाइब का गुफा इदर बनावा लाइटिंग चारो तरफ बनी वही गाई तो मेरा फाइली मानना ही है कि ऐसा ऐसा जगह पर आपनों ना घुमें क्योंकि पहाड के नीचे आप लोग गूम रहेंगा थोड़ा से भी अगर कुछ होता है तो पूरा खत्म हो जाए पहाड के नीचे बना हुआ है कोई इसे बनाया नहीं है और अपनी स कड़ी पॉंपी और बना फिसे बनाया है तो पानी बिच पक रही है काफी कह फटरनाक है कि पूरा। काफी लोग यहां पर गूम रहें गश्वाईom İs against गजब का लाइटिंग पहाड में हर देज़ा लाइटिंग कर दिया तो फाइनली यही लाश्ट था पूरा वैली जो कब है उसका लाश्ट छोर यही था अब चलते हैं सिद्धे बाहर एक ची मेरे कुछ समन्द में आई कि धरती के अम लोग नीचे इतना खड़े हैं तो ऐसा नहीं फिल हो रहा है कि हम लोग काफी नीचे हैं अम लोग लग लिए उपर हैं काफी पहाड देख से काफी ऊपर व्यांकि दूर में उपर कटिंग किया गया गाई तो आटमेटिक तो काफी अच्छा आप पीछे रोड देख सकते हैं यहां पर पीछे देख सकते हैं बच्चे लोग जो सोर करें तो काफी गूंज रहा है यहां पर इस ताइब का भी हुआ यहां पर उर्रा बैली कर्ब में कर दो जैजिए फहले बाहर निकलते हैं क्योंकर काफी समय हो गयां घुनते गुंते देखते हैं किस टाइब से योग भाहर जा सकते हैं तो आदमी ने इसे बनाए नहीं है इस कारण से काफी भीड़ है और बाहर जाने का रास्ता आप देख सकते हैं काफी संकीर्ण है काफी अंदेरा है मतलब दो पहाड के बीच में बना हुए गाइज एक बार में एक ही आदमी बाहर यांदर जा सकता है के बाहर जासे कारण से रुपना भी पड़ रहा है यहां देख सकते हैं कुछ अंधेरा इस ट्रही बना हुआ और हमको भूप करके जाना पड़ रहा है आप देख सकते हैं आप आप यह खतरनाथ है और सामने देख सकते हैं, उपर से नीचे के ओर करते हैं, उस साइड से आये थे नीचे के ओर, और वो बाहर जाएंगे इस साइड से आपी और भी आपी आती हुए यहां से, और इस साइड से लोग उपर के ओर जा सकते हैं, तो गाइज, कलिए फाइली मैंने पुरा, जो उरा कर्ब था उसको पुरा सूट कर लिया है, तो यह सिली बनी हुई, अब सिली पे चड़ करके ऊपर जा सकते हैं, और मेरे पीछे का भी हो, आप देख सकते हैं, काफी भीड है, और भी काफी भीड हो रही है, यहां पे, उपर भीड कुछ इस ट्राइब अकर बना हुए सिली, तो फाइली, गाइस काफी थक गया हुए, काफी सिड़ी पना हुए गाइस उपर चड़ने में, और कुछ सेब से, उज़र देख सकते हैं, लोग अभी भी वहां से आ रहे हैं, काफी भीड है, आप देख सकते हैं, काफी भीड है वहां पे, लोग अभी भी सिड़ी से नीचे उतरते हुए, और लाइटिंग, और हम लोग इस सिड़ी से उपर की और आ गए हैं, तो चलिए गाइस, आब बाहर चलते हैं, काफी स्व यहां पर मंदीर मंदीर में जो जाना चाहते उसी के लिए उपर बना हुआ यहां पर और जिदर से हम लोग अंदर आये थे वही भीन रास्ता है बाहर जाने का तो चलिए गाइस बाहर चलते हैं तो काईज देख सकते हैं कुछ नीचे उतरने का रास्ता यह है और इधर से हम लोग इधर से हम लोग अंदर आये थे वही रास्ता है बाहर जाने का तो काफी खतरनाक है इस भी देखे बना हुआ गाईज इसको रिकॉर्डिंग नीचे करके ही सूट करना पड़े है गाईज क्योंकि सीडी बनी हुई अगर कैमरा हम अपने तरफ करते हैं तो पैर स्लिप करेगा और मैं गिर जाओंगा आप देख सकते हैं काफी नीचे है काफी नीचे बना हुआ है गाईज तो वाइस उपर देखे थे ने नीचे की ओर भी उतरा हुए और जाने का रास्ता यह नीचे तो रिकॉर्डिंग नीचे करनी पड़ रहे हैं क्योंकि अगर मैं उपर करूंगा तो सिर्णी नीचे बढ़ी में गिर जाना है काफी बीड़ है काफी लोग यहां पर अभी आ रहे हैं गाइस अभी देख सकते हैं आपके में दिखा रहा हूं काफी लोग कि अब बाहर जा रहा हूं काफी लोग अभी और अंदर नीचे की बढ़ारा है काफी अंदीरा इदर कि आप लिख सकते हैं काफी लोग और नीचे उदरते हूं इदर और अभी लोग और आ रहे हैं इदर काफी कंजेस्टेट में बना हुआ है रास्ता कि काफी सीड़ी चलते चलते पैर में दर्द हो गया घाईस है अब देख सते हैं पूरा नीचे की और आप देख सते हैं लोग काफी अभी आ रहे हैं पूरा थब गया गाईस पूरा जान जो पैर दुनों दर्द करने लगा अभी चलना हमको उपर कियो है तो बाहर जाने का रास्ता काईस यह है आपको उपर दिख रहा हुआ काफी काफी नीचे में आगया था गाईस काफी नीचे बनावा है उड़ा कर्भ और काफी लोग यहां गूमने के लिए आते हैं तो चलिए अब बाहर चलते हैं और बाहर दिखाते हैं कुछ देख सकते हैं गाईस अभी और लोग उपर की और आ रहे हैं इस अब लोग बाहर निकल गए हैं फाइली गाईस मैं बाहर आ गया हूं पीछे आप देख सकते कुछ इसका कभी और इंट्रेंस जाने का अभी तो दिख रहा है उपर लेकिन इसके अंदर गर जाते हैं तो आप को दो दोगा तो जब अंदर जाते काफी नीचे काफी नीचे गराई में बना हुआ गया काफी लाइटिंग आपको पूरा लाइटिंग देखने को मिला हूं काफी भीण है अंदर में और उपर जाने का राश्ता कुछ इस टाइप का अभी फाइनली उपर हम लोग न और काफी समय काफी लेट हो गया में करींटी किल relationships के बाद फिर नीचे जाना काफी लेट हो गया गाईज पुछारी अब फाइनली बाहर चलते हैं तो देख से गाईज बाहर जाने का एक्जिट इस टाइब को बना हुआ याप है इसके अंदर फाइनली गाईज आप देख सकते हैं मैं औरा के बाहर अब निकल गया हूँ आई और फॉरा मैंने कभर कर दिया अपलोग को पूरा ब्लॉग में दिखाया होगा ब्लॉग आप लोग अच्छी लगी को तो जरूर लाइक कि जाएगा अगर चैनल पर नहें आए आऊ-सब्सक् आज के लिए थैंक्यों फॉर वाचिक मैं वीडियो मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में तब गुडबाई टेक केर बाई बाई